है आप सभी का स्वागत है फ्रीफार गेमर्जोन के नए वीडियो में होपुली आप सभी लोग अच्छे होंगे आज के वीडियो पर हम लोग देखने वाले अपकमिंग न्यू गोल्ट रॉयल जी हाँ इक्स्टूजइव गोल्ट रयर उसके साथ साथ हम देखने वाले न्यूओ करेक्टर मैं उसका पूला का पूरा पूडा लिर्टी और बहुत सारी वतेले वीटो को स्टाव करते हैं अंग बचार्ट करने में और उसको all पे सेट कर दो तो चलो गाइस वीडियो को किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का सबसे पहला दमा का आप लोगों के लिए new upcoming male character तो गाइस new upcoming male character का name मैं आपको फिलाल नहीं बतने वाला हूँ क्योंकि name इसने नहीं बतना हूँ कि name change होर जाएगा ठीक है अभी फिलाल इसका जो name सभी को पता चला है यह change होने वाला है ऐसा ही हैं पर मेरे को information मिला है तो name के उपर नहीं जाते है सबसे पहले बात करते हैं इसके ability को लेके और इसका lookness को लेके तो lookness के लिए मैं आपको इसका पहले फोटो दिखा देता हूँ एक तो फोटो आप लोग screen को पर देख सकते हो उससे आपको lookness तो दिखी जाएगा लेकिन इसका जो ability है वो क्या है मैं आपको दिखाने वाला हूँ तो उसके लिए मैं आपको छोटा सा video clip दिखा देता हूँ तो आप लोग इससे थोड़ा बहुत समझ सकते हो तो यह जो होने वाला अपना new male character होने वाला है और यहां पर इसका face देखोगे तो सस्ता टाइगा लगेगा यह आपको और फिलाल आपने किया इसका जो ability है इसको notice किया अगर नहीं किया तो मैं आपको फिर से एक बार सिर्फ ability वाला पार दिखा रहा हूँ तो आप लोग जो अच्छे से समझ सकतों कि इसका ability क्या है तो गाइस इसका जो ability है ना बहुत जादा कमाल का है और यह character हर एक SMG gun मतलब MP40 short range पर युस जो करते हैं उनके लिए character तो भाई एकदम must character होने वाला है इसका ability कुछ इस तरीके का होगा जब आप SMG gun कोई भी SMG gun यूज करोगे और उससे किसी को भी damage दोगे मैं kill की बाद नहीं कर रहो मैं damage की बाद कर रहो damage दोगे तो हर एक damage के साथ इसका जो health होगा आपके character का वो increase होगा मतलब यह must character हो जाएगा हर एक SMG gun यूज करने वालो को मैं आपको समझाएता हूँ आप MP40 से short range चे fight कर रहो किसी के साथ भी और यहाँ पे जो है सामने वाला आपको damage देगा आप उसको damage दोगे आपका health automatic बढ़ जाएगा और सामने वाले का तो health अगर character नहीं या तो बढ़ेगा भी नहीं मतलब यह character बहुत जादा OP होने वाला है हर एक SMG gun यूज करने वाला हो कोई अब SMG gun लोग range पे बहुत कमी players यूज करते सब भी लोग short range पे यूज करते MP40 के लिए UMP हो गया P90 हो गया इन सभी के लिए तो मतलब बहुत जादा फाइदेवन्त होगा यह character आप लोग समझे सकते हो और दिक्कत की बाद यह है कि जिनके बास होगा वो लोग थोड़ा dominate करेंगे game को या बोल सकतो starting पे अभी question है कि यह character कब आएगा आप लोग का यह questions तो रहता ही है तो मैं आपको बता दू OB20 update के साथ आपको यह character देखते हुए नहीं मिलेगा game के अंदर ठीक है यह character OB20 update आने के बाद मतलब यह माईना चल रहा है February माईना तो यह March माईने के middle या फिर end के time पर available होगा जहां पर यह top up पर available होगा यह भी मैं आपको बता रहा हूं तो अभी आप लोग बताना कि आप लोग को यह character कैसा लगा है सब्सक्राइब कैसा लगा है आपको जरू नीचे comment करके बताना मेरे को तो बहुत लग रहा है इसको देगने के बाद की character सबके पास होना जरूरी है अगर इस चीज़ को कम पैसों में दिया जहां मतलब कम diamond पे दे तो मेरे इस आप से अच्छा रहेगा या तो कोई event पे दे मतलब कुछ थोड़ा बहुत दिस्काउंट पे तो मेरे इस आप से अच्छा रहेगा आप लोग क्यास तो जरूर नीचे comment करके बताना तो काईस new character की बात चल रहे तो मैं आपको बता दू गरिना ने जो video clip launch किया है मतलब जो trailer launch किया है उसके अंदर स्टेफी का भी ability दिख है हम लोग को जो गारीना ने दिखा है और अगर आप देखो गए ना तो आप खुद चौक जाओगे स्टेफी जो character होने वाला यह group के लिए मतलब एक स्क्वाट के लिए कितना ज्यादा valuable character है मैं आपको उसके छोटा सा video clip दिखा देता हूं तो गैस देख सकते हैं पर स्ट पूरे team का help करेगा ना कि सिर्फ एक character का या फिर खुद के लिए यह पूरा का पूरा team का help करेगी जब यह fight पे रहेगी तो मतलब चोटा मोटा बात नहीं होता है इसे बहुत जादा help हो जालेगा पूरा squad के लिए तो क्या सोचा आप कभी इसके बारे में जरूर निचे comment कर करें बताना के स्टेफी भी गेम चेंजिंग होने वाली है वह चीज मेरे को जानना है आप से तो आप लोग कॉमेंट जरूर करना तो इस ट्रेलर के अंदर हम लोग को upcoming new attachments का भी यहाँ पे छोटा सा लूक मिल रहा है जिससे कि आप अंदाजा लगा सकते हो कि यह attachments कितना ज् तो चलो यहाँ पर आपको सबसे पहले उसका video clip जो दिखा देते हो तो आपको समझने में और ज्यादा अच्छा लगेगा तो गई सबसे पहले अपना plasma gun का देख सकतो है यहाँ पर जो वीडियो क्लिप को मैं slow करकर आपको दिखा रहा हूं देखो यहाँ पर चार्ज कम नह नहीं हो रहा है और अगर अगर आप कंपेर देखो के सामने दो एनिमी दोनों के गन में रिलोड आ जाता है तब तक उसका चार्ज रहता है मतलब इससे समझ सकतो कि यहाँ पर प्लाज्मा का जो एटजमेंट होने वाला है एक इतना ज्यादा वैलूएबल है मतलब बहुत अब समझे सकतों मैंने को स्लो कर किस लिए दिखा है अभी फिलाल एडवलेम का प्रिसाइज है मतलब जो इसका काम देखोगे ना यहाँ पर देखो एम किया गोली चला खताम और देखा होगा आपने यहाँ पर हेट पर गोली नहीं लगा बॉडी पर गोली लगा है मतलब थोड़ा सा भी डैमेज हुआ ना एक दम काम खलास कर देगा यह भेष्ट को भी डैमेज देगा बॉडि पर बिडैमेग जाएगा और उतना ही यहाँ पर जो है शूझाहित जाएगा अंग जत्एと दाला है तो मैं आपको उसका भी हाइलाइट्स दिखा दे तक कि आपको समझने में थोड़ा सा हिल्फ हो जाए तो गई सबसे पहले बॉंब स्कॉड मोड की हाइलाइट्स अब देख सकते हैं आपको बॉंब मिल जाता है सामने वाला टीम लगाएगा तो आपको उसको एक कर लेगा वो जी जाएगा यह मोड तो यह है गंद किंग मोड एंड इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा इनहिलार और इनहिले के बारे मैं आपको एक चीज़ गलत बोला था मेरे को पता तो स्टेम पर मैं आपको ही बोला था कि है यहा बढ़ता जाएगा तो यह जो है बहुत ही बेस्ट चीज है कि इसका जो ऑप्षन होगा ना लगाने का वह मेडी किट के साथ ही होगा मतलब मेडी के जगा पर ही होगा आपको कुछ करने की जरूरत भी नहीं होगा अलग से और यह आप अटमेटिक स्वीच होता रहेगा जब की जरूरत होगा जब करेकटर को मेडी कि जरूरत होगा तब वो मेडी कि तिखाएगा एंड जब उसको लगएगा कि जरूरत है मैं थोड़ा सा ही हेल चाहिए तो उटमेटिक आपको एनेलर का साय साम देगा और अदर वाइस आप बैक खोलके भी इनेलर को यूज कर सकते हो तो यहां पर मैंने आपको पूरा का पूरा इसका डिटेल्स दे दिया आपडेट से हटके थोड़ा इवेंट्स को लेके भी बात कर लेते हैं तो यहाँ पर Champions Vault के बारे मैंने आपको बता के रखाए कि यह Champions Vault है क्या जहाँ पर आप डाइडिकली अपने Free Fire के सबसे Best Players जो E-Sport पर अपना कदम रख रहे हैं उनको Help कर सकतो तो यहाँ आपको बता दो इसके लिए आपको करना क्या होगा इसके लिए आपको जादा कुछ करने की जरूरत निया मतलब पैसों से आपको कुछ करने की जरूरत होगा नी ठीक है आप जो Diamond Royal Vouchers या फिर Gun के Skins गेम के अंदर से जो भी खड़ीद होगे उसका जो Revenue गारीना को मिलेगा उसी का एक हिस्सा चला जाएगा e-sport players जो real players है जो अपना gameplay की वज़े से जाने जाते है उन players को जो है मदद कर पाएगा और e-sport develop होगा इससे और आपको इसके मतले मिलेगा क्या जब आप कुछ खड़ीद होगे गेम के अंदर से आपको sponsor rating मिलेगा मतलब आप sponsor कर रहे हो गेम के अंदर और उससे क्या होगा उससे बड़िया बड़िया सामन जो रखे गारी ना top reward पे exclusively वह आपको मिलेगा तो फाइदा सभी का है सबसे बड़ी फाइदा का किसी का है तो real players की है जो deserve करते है बड़े जगा पे जाने के लिए तो उनको फाइदा करते हैं upcoming gold royal के बारे में तो मैं आपको दिखाने वाला हो upcoming gold royal क्या होने वाला है और सबसे बड़ी बात गाइस पूड़ा का पूड़ा उसका look देने वाला हो तो गाइस इस वीडियो पे 50,000 लाइक तो यार सिर्फ gold royal के लिए ही बनता है तो अभी तक लाइक नहीं को अभी क कर दो गाइस तो गाइस चलो देखते हैं upcoming gold royal क्या होने वाली है लेकिन उससे पहले मापकमिंग गोल्ड रॉयल फीमेल का होने वाला है जी हां मेल बंडिल नहीं है फीमेल बंडिल नेक्ष्ट गोल्ड रॉयल पे आप लोग को देखने के लिए मिलेगा तो चला भी फिलाल क्या है नहीं है तो गाइस सबसे पहले आप लोग के लिए आपके स्क्रीन के सामने है गोल्ड रॉयल रखा हूँ आप लोग देख सकतो यह होने वाले आपकमिंग गोल्ड रॉयल का ड्रेस दिखने में तो ड्रेस भाई बहुत अच्छा है फीमेल का कॉस्ट्यूम है यह त बहुत मस्त है और उपर से ड्रेस भी यार बहुत जड़ अच्छा है कालर कॉंबिनेशन से लेके हर एक चीज रियालिस्टिक सा जैसा दिखता है यह तो यार आप लोग बतना आप लोग को जो नेक्स्ट गोल्ड रॉयल को ऐसा लगा है और आभी तो फिलाल बैन आपको द हम लोग 1,000,000 कंप्रीट करने वाला है तो आप लोग का सपोर्ट चीए जितने भी लोग इस चैनल को पर आज पहली बार आए हो अभी कभी चैनल को सब्सक्राइब कर लोग आप लोग का सपोर्ट चीए तो यार जो चैनल के नेम के पास आपको डेट कर लागा सब्सक्राइब कर देना एंड गाइस यहां पर अभी तक सोचल मीडिया पर हम लोग को फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम एंड टिक टॉक दोनों पर ही गेमर जोन एविलेबल है उसका लिंक डेस्क्रिप्शन पर है जाके फॉलो कर देना फेजू पेज को लाइक करके पर देना उसका भी लिंक डेस्क्रिप्शन पर मैंने दे रख्खा है एंड गाइस निवोटी पे चलता है तो आप लोग अगर निक डेस्क्रिप्शन पर दे रख्खा है कॉमेंट बॉक्स भी अबिलेबल है निक आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा यह वीडियो द